हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्चना और Vaidik panchagavya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था, इसलिए आज इस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को जो पेट दर्द होता है उससे किस तरह से छुटकारा पाना है। दोस्तों, पीरियड्स यानी कि मासिक धर्म के दौरान महिलाओं के शरीर में बहुत से बदलाव होते रहते हैं। पीरियड्स आना एक बहुत ही नेचुरल और बायोलॉजिकल प्रोसेस है। हर महिला को इससे गुजरना ही पड़ता है, पर फिर भी बहुत सी महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान पेट दर्द का सामना करना पड़ता है। वैसे तो मासिक धर्म के दौरान थोड़ा बहुत पेट दर्द होना स्वाभाविक है, पर अगर ये पेट दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो हमारे हमें हमारे रोज़मर्रा के काम करना भी इम्पॉसिबल हो जाता है। मैंने बहुत सी महिलाओं को देखा है, स्पेशली जो कॉलेज गोइंग गर्ल्स होती हैं, वो इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए पेन किलर्स का सहारा लेती है। दोस्तों, पेन किलर्स उस समय के लिए तो हमारे दर्द को ठीक कर देते हैं, पर वो हमारे शरीर पर बहुत बुरा प्रभाव डालते हैं। आगे जाके हमें इसकी वजह से बहुत सारे नुकसान झेलने पड़ सकते हैं। तो इसी दर्द से छुटकारा पाने के लिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ बहुत ही असरदार और घरेलू नुस्खे। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, जिन महिलाओं के पीरियड शुरू हो चुके हैं और जो बहुत तकलीफ़ में हैं, तो वो तुरंत राहत के लिए पेट के निचले हिस्से में यानी एब्डोमेन में हॉट वाटर बैग या फिर हीट पैड से सेकें। इससे आपको तुरंत राहत मिलेगी। ऐसा आप जितनी बार चाहे उतनी बार कर सकते हैं, जब तक आराम ना मिले तब तक। दोस्तों, पेट दर्द के दौरान आप गर्म पानी से नहाएं और स्पेशली एब्डोमेन में गर्म पानी धीरे धीरे डाल के सेकें, जिससे आपके मसल्स रिलैक्स होंगे और आपको पेट दर्द से तुरंत राहत मिलेगी। दोस्तों, पीरियड्स के दौरान जितना हो सके उतना गर्म पानी का या फिर गुनगुने पानी का सेवन कीजिए, गर्म चीज़ों का सेवन कीजिए, जितना हो सके उतना ठंडी चीज़ों से परहेज़ कीजिए। तो ये हो गए तुरंत आराम दिलाने वाले कुछ बाहरी नुस्खे। अब मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे नुस्खे जो आपके शरीर में जाने के बाद नेचुरल पेन किलर की तरह काम करेंगे। तो सबसे पहला नुस्खा है अशोक के पेड़ की दस पत्तियाँ दो ग्लास पानी में डाल के उबालें, जब तक एक ग्लास पानी ना बचे तब तक, और फिर इसे छान कर पी लीजिए। रोज़ सुबह खाली पेट आपको ऐसा कम से कम एक महीने तक करना है, या फिर कम से कम पीरियड्स के पाँच छः दिन पहले से भी आप शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अशोक की पत्तियाँ महिलाओं के सारे ही प्रॉब्लम्स में बहुत उपयोगी होती है, चाहे वो पेट दर्द हो, मेनोपॉज प्रॉब्लम हो या फिर पीरियड्स के दौरान पिंपल्स और मुहासों का आना हो। पर ध्यान रहे, जो सीधा और लंबा अशोक का पेड़ है हमें उसकी पत्तियां नहीं लेनी है, हमें उसी अशोक की पत्तियां लेनी है जो छोटा हो, जिसकी शाखाएं हो और जिससे फूल आते हों। दोस्तों, दूसरा नुस्खा मैंने खुद ट्राई किया हुआ है और उसमें मुझे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिला है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, बस रोज़ रात को आधा चम्मच मेथी दाना एक गिलास पानी में भिगो के रखें। सुबह उठकर ये पानी पी लीजिए, मेथी दाना चबा चबा कर खा लीजिए। ऐसा आप एक महीना करेंगे तो आपको पहले चाहे कितना भी दर्द क्यों ना होता हो, नेक्स्ट मंथ में पीरियड्स आने पर आपको बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है।
हाँ, पर उसके लिए आपको ये नुस्खा पूरा एक महीना फॉलो करना पड़ेगा। तीन महीने कंटिन्यू करने पर आपकी पेट दर्द की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगला नुस्खा है पीरियड्स के पाँच छः पाँच छः दिन रोज़ सुबह खाली पेट दो ग्लास गुनगुने पानी में दो चम्मच शुद्ध देसी गाय का घी मिलाइए और इसका सेवन कीजिए, आपको बहुत राहत मिलेगी। अगला नुस्खा है एक गिलास पानी में एक चम्मच अदरक पेस्ट, तुलसी की कुछ पत्तियाँ, एक चम्मच सौंफ, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर डाल के उबालें और काढ़ा छान कर पीजिए। इसका सेवन पीरियड्स के पाँच छः दिन पहले से ही शुरू कर दें और पीरियड्स के दौरान भी कंटिन्यू करें, जिससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। जिन्हें हमेशा ही पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द होता है, उन्हें रेगुलर तौर पर सौंफ का सेवन करना चाहिए, क्योंकि सौंफ गर्भाशय और उसके रिलेटेड सारे ही प्रॉब्लम्स में काफ़ी लाभदायक होती है। दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि बहुत सी महिलाओं को पीरियड्स के दौरान पीठ और कमर में भी बहुत दर्द होता है, पैरों में क्रैम्प्स आते हैं। ऐसा कैल्शियम की कमी की वजह से होता है। तो इस तकलीफ़ को दूर करने के लिए रोज़ रात को गुनगुने दूध में हल्दी और शुद्ध देसी गाय का घी मिलाकर इसका सेवन कीजिए। कैल्शियम बढ़ाने के लिए हर रोज़ दोपहर को एक गिलास देसी गाय के ताक में यानी कि छाछ में एक गेहूं के दाने जितना चूना मिलाइए और उसका सेवन कीजिए। आपकी कैल्शियम लेवल बढ़ेगी और आपको पेन में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर लिखिए। आपके कुछ डाउट्स हो गए, आपको कुछ जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके लिख सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारे नए नए और लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहेंगे। Thank you so much.